आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी मैं थ्री टाइप्स की कटिंग। थ्री टाइप्स की कटिंग आप करेंगे जिसमें आपको शोल्डर तीरा भी जिसको हम बोलते हैं माइनस करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, मतलब कम करके काटने की कुर्ती में ब्लाउज में आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। थ्री टाइप्स ऐसी कटिंग होती है जिनमें हमें तीरा शोल्डर कम करने की ज़रूरत नहीं है। शोल्डर हमारा क्या होता है, इस कंधी से लेके इस कंधी से हम जो हम इंची टेप रख के आप जो नापते हैं उसको हम शोल्डर शोल्डर बोलते हैं, तीरा भी हमारे इधर बोलते हैं, तो आप कुछ भी बोल सकते हैं। तो उन तीन तीन CUTTINGS में आपको शोल्डर माइनस करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। पहला कटिंग क्या हो गया, पहला कटिंग हो गया आपका boat neck, दूसरा कटिंग हो गया आपका कॉलर, दूसरा कटिंग हो गया आपका कॉलर, और तीसरा हो गया जो बैक से हम स्मॉल गले बना बनाते हैं ना, जैसे आपने रेडीमेड कुर्ती में देखा होगा बैक से दो इंच ढाई इंच की कट होती है, तो उसमें आपको बिल्कुल भी तीरा कम करने की ज़रूरत नहीं होती है। उसमें हम फुल तीरा फुल शोल्डर हम रखते हैं। फुल शोल्डर मतलब जितना भी हमने शोल्डर नापा है, अगर हमने यहाँ से लेके यहाँ तक इंची टेप से शोल्डर नापा है तो मान लो हमारा चौदह इंच आया, तो चौदह इंच मतलब पूरा फुल तीरा हम रखेंगे और शोल्डर मतलब बाजू चढ़ाने के लिए अलग से हाफ इंच की मार्जिन रखेंगे। तो ये थ्री टाइप्स की कटिंग होती है जिनमें हमें शोल्डर माइनस करने की ज़रूरत नहीं है। और और बाकी जो हम कटिंग करते हैं नेक की कटिंग, जैसे डीप हमारा नेक हो गया, नेक हमारा डीप फाइव इंच के बाद five inch six inch seven inch eight inch अगर आप नेक रखते हैं बैक साइड में तो आपको तीरा में शोल्डर में माइनस की ज़रूरत पड़ेगी। आपको कितना माइनस करना है, क्या माइनस करना है, मैं आपको पूरी बताऊंगी। और हमारा फ्रंट में पूरा हमारा डिपेंड करता है बैक नेक पे, तीरा माइनस करने का जितना भी फार्मूला है हमारा बैक नेक आप कितना कटिंग कर रहे हैं, नॉर्मल रख रहे हैं या डीप रख रहे हैं या कॉलर वाला बना रहे हैं या boat neck वाला बना रहे हैं, जितना भी आप बना रहे हैं डीप नेक, तो उसमें आपको तीरा माइनस करने का जितना भी प्रॉब्लम आता है बैक नेक में, फ्रंट से उसका कोई मतलब नहीं है। फ्रंट फ्रंट में आप चाहे सिक्स रख लीजिए या सेवन या एट कुछ भी रख लीजिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। पूरा डिपेंड होता है आपका बैक नेक डीपनेस के ऊपर तीरा माइनस प्रॉब्लम होती है, तीरा को माइनस कितना करें। और थी इससे पहले मैंने वीडियो में आपको बताया था boat neck की कटिंग और नॉर्मल नेक की कटिंग, दोनों में क्या डिफरेंसेस है, दोनों में आप ब्रॉडनेस कितना रखेंगे। boat neck cutting कर रहे हैं तो आप बुकरम कितना लेंगे, नॉर्मल neck cutting कर रहे हैं तो आप बुकरम कितना लेंगे, तो उन सब चीज़ों को मैंने पूरा डिटेल में आपको बताया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगी, सॉरी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप जाकर देख सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। और मेरे इस चैनल पर जेन्युइन आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो हम करते हैं, जो हमारे बुटीक में काम होता है, हमारा होम बुटीक है मेरा, तो मैं घर में जो काम करती हूँ, घर में जितने भी हमारे कस्टमर्स के कपड़े बनते हैं, सारे चीज़ों का अनुभव से ही मैं आपको इस पे बता रही हूँ कि आपको कितना क्या रखना चाहिए। अब boat neck सबसे मेन इम्पोर्टेंट है हमारा boat neck, जो कि अभी ट्रेंड में है। Boat neck में आप अगर आपका teera teera मतलब शोल्डर आपका चौदह इंच है तो आप boat neck की जो ब्रॉडनेस है आप कितना काटेंगे? चौदह इंच है तो आप कम से कम नौ इंच। Boat neck की जो ब्रॉडनेस हमारी ऐसे boat neck की जो ब्रॉडनेस आएगी उसको हम नौ इंच रखेंगे, teera हमारा चौदह इंच है तो। और boat neck की डीपनेस, डीपनेस मतलब लंबाई, लंबाई यहाँ से आप जैसे हमारा ऐसे boat neck आता है ऐसे, तो हमारा यहाँ से थ्री एंड द हाफ, साढ़े तीन इंच पर आप आगे पीछे का गला कट करेंगे। और रही boat neck में डिजाइन की बात, अगर आप बिगनर हैं, अगर आप बिगनर हैं तो boat neck बनाना चाह रहे हैं तो आप पहले boat neck बनाने सीखिए, boat neck की कटिंग करने सीखिए। शोल्डर के अनुसार boat neck की कटिंग डिपेंड करती है। जैसे हमारा teera अगर पंद्रह इंच है तो उसके अनुसार boat neck की ब्रॉडनेस बढ़ जाती है। अगर teera हमारा सोलह इंच है, सोलह इंच हो गया मतलब हैवी साइज में चला गया, तो उसमें अलग CUTTINGS होती है। हर साइज में boat neck की, कॉलर की भी और आप ब्रॉडनेस नॉर्मल छोटे नेक की भी अलग-अलग कटिंग होती है। अब प्लस रही डिजाइन की बात, तो डिजाइन आप बिगनर हैं तो आप अभी boat neck सीखिए और डिजाइन तो आप कभी भी बना सकते, जब आप अच्छे से कटिंग स्टिचिंग सीख जाइएगा, फिनिशिंग सीख जाइएगा, फिटिंग देना सीख जाइएगा, तो आप boat neck बना सक, boat neck में डिजाइन डाल सकते हैं, कुछ भी वो कोई बड़ी बात नहीं है डिजाइन डालना। और रही बात डीप नेक की, तो डीप नेक में teera अलग आ जाता है, उसका एकदम अलग ही बिल्कुल फार्मूला है teera का, teera लेने का। और boat neck में बिल्कुल अलग फार्मूला है। Boat neck या छोटे नेक और collarneck में भी बिल्कुल अलग फार्मूला है teera वगैरह लेने का। कटिंग भी हमारा जो शोल्डर का, जो हमारा ये आर्म होल की जो गोलाई आती है, ये देखिए ये जो आर्म होल की हमारी गोलाई आती है ना, वो भी बिल्कुल अलग फार्मूला है आपका। Boat neck में अलग आ जाता है अथी आर्म होल की गोलाई ज़्यादा रखने के लिए, क्योंकि हमारा जो boat neck और कॉलर और जो छोटे नेक होते हैं ना, बिल्कुल पीछे से बंद होते हैं, बंद होते हैं तो ये पूरा teera हम लेते हैं, पूरा teera हम लेंगे तो ये जो हमारा शोल्डर की, देखिए शोल्डर की ये जो गोलाई है ना, ये पूरा ही हमारा थोड़ा बड़ा लेना पड़ता है ताकि हमें खिंचाव ना हो, जैसे हाथ ऊपर कर रहे हैं तो हम खींचे ना। तो बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो आप आपको ध्यान देना है। सबसे पहले तो आपने अगर सिलाई अभी स्टार्ट किया है तो पहले आप अपना सूट पे आप ट्राई कर सकते हैं हर चीज़ बनाने के लिए। अपने सूट पे आप बनाइए और अपने घर में अपने मेंबर जैसे भैया भा भैया सॉरी भाभी हो गई, मम्मी हो गई, आप उनके भी कपड़े आप बना सकते हैं, सीख सकते हैं। तो कोई ये नहीं रहता है कि आप एकदम से ख़राब कटिंग कर रहे हैं तो आपको डर लग रहा है कस्टमर का काम करने में। पहले आप अपने पे ट्राई करिएगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर वीडियो इंफॉर्मेटिव रखे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और किस आ, किस किस नेक में कैसे कटिंग होते हैं, शोल्डर चार्ट वगैरह माइनस कितना करना है, शोल्डर चार्ट माइनस चार्ट में आगे की वीडियो में लेकर के आऊँगी। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.